नमस्कार, मेरा नाम है mohit kumar singh और आप देख रहे हैं Janta Junction का विशेष कार्यक्रम Janta Junction show. Congress party आज देश भर में kisan adhikar diwas मना रही थी। राहुल गांधी से लेकर प्रियंका गांधी तक कृषि बिल के विरोध में सड़क पर उतरे थे। जिक्र करेंगे आगे कांग्रेस के इस अभियान के बारे में। आज से ram mandir के लिए चंदा अभियान की शुरुआत की गई। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने सबसे पहले पांच लाख सौ रुपए का समर्पण निधि देकर इसकी शुरुआत की। इस अभियान के बारे में आगे जिक्र करेंगे। तीसरे नंबर पर जिक्र करेंगे सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा कि क्या किसान आंदोलन के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने जिस कमेटी को बनाया है उसमें शामिल सदस्य सरकार के आदमी है। शुरुआत करते हैं कांग्रेस के kisan adhikar diwas से। आज कांग्रेस पार्टी ने देश के अलग-अलग हिस्सों में कृषि कानून के खिलाफ प्रदर्शन किया, जहां बिहार में बिहार कांग्रेस के बड़े नेता सदाकत आश्रम से राजभवन मार्च के लिए निकले, तो वहीं दिल्ली में राहुल गांधी और प्रियंका गांधी समेत तमाम बड़े नेता राजभवन का घेराव करने की तैयारी में जुटे रहे। कांग्रेस ने हर जिला मुख्यालय पर किसानों के समर्थन में प्रदर्शन करने का योजना बनाया था। योजना के मुताबिक पहले देश के सभी जिला मुख्यालयों में कृषि कानून के खिलाफ प्रदर्शन करना था और फिर ज्ञापन सौंपना था। बिहार के अलावा उत्तर प्रदेश में भी कांग्रेस पार्टी ने जमकर प्रदर्शन किया। कांग्रेस के उत्तर प्रदेश अध्यक्ष अजय कुमार लल्लू को पुलिस ने गिरफ्तार भी कर लिया। प्रदर्शन में शामिल होने पहले प्रियंका गांधी पहुंची, तो वहीं इसके बाद राहुल गांधी भी वहां पहुंचे। पुलिस ने राजभवन से पहले ही कांग्रेस कार्यकर्ताओं को रोक दिया था। कुछ समय तक प्रदर्शन स्थल पर रहने के बाद राहुल गांधी और प्रियंका गांधी वहां से जंतर मंतर रवाना हो गए। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि जंतर मंतर पर कांग्रेस के सांसद कई दिनों से धरने पर बैठे हैं। फिलहाल कांग्रेस पार्टी इस कोशिश में लगी है कि सड़क से सोशल मीडिया तक केंद्र सरकार के खिलाफ माहौल तैयार किया जाए। राहुल गांधी ने प्रदर्शन के दौरान कहा कि कृषि कानून किसानों की मदद करने के लिए नहीं बल्कि उनको खत्म करने के लिए है। आगे उन्होंने कहा कि भाजपा सरकार को किसी भी कीमत पर कृषि कानूनों को वापस लेना ही होगा और जब तक कृषि कानून रद्द नहीं किया जाता कांग्रेस पार्टी चुप नहीं बैठेगी। हालांकि सबसे बड़ा सवाल यही है कि आखिर एक बार जोर दिखाकर फिर कांग्रेस पार्टी कुछ दिनों तक कहां गायब हो जाती है। क्या कांग्रेस ने मुख्य विपक्षी पार्टी होने का दायित्व भी अच्छे ढंग से निभाया है? आपको इसके बारे में क्या लगता है उसे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। अब आते हैं अपनी दूसरी खबर पर। ram mandir निर्माण के लिए समर्पण निधि अभियान की शुरुआत की गई है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने पांच लाख सौ रुपए का समर्पण निधि में चंदा दिया, तो वहीं इसके बाद मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने एक लाख रुपया का चंदा समर्पण निधि में दिया है। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ ट्रस्ट के सदस्य डॉक्टर अनिल मिश्रा ने पचास हजार रुपए का चंदा देकर इसकी शुरुआत की। इस अभियान के तहत देश भर के लगभग 12 करोड़ परिवारों से चंदा लेने का लक्ष्य रखा गया है।
श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट का लक्ष्य है कि राम जन्मभूमि निर्माण में देश भर के लोगों का सहयोग रहे। इसके लिए जगह जगह कार्यालय खोले जा रहे हैं। जगह जगह जो कार्यालय बनाए जाएंगे वहीं से कार्यकर्ता एक एक टोली में इकट्ठा होकर घर घर घूमकर चंदा मांगेंगे। यह अभियान 27 फरवरी तक चलेगा और इसके अंतर्गत विश्व हिंदू परिषद और आरएसएस के कार्यकर्ता जनपदों के 400 स्थानों से टोलियां बनाकर अलग अलग गांवों में जाकर हर घर से धन इकट्ठा करेंगे। वहीं ram mandir निर्माण के लिए अहमदाबाद के एक हीरा व्यापारी गोविंद भाई ढोढकिया ने 11 करोड़ का चंदा दिया है। इस अभियान को चलाने के लिए ट्रस्ट ने पूरी तैयारी भी कर ली है। 10 रुपया, 100 रुपया और 1000 रुपया का कूपन होगा। वहीं 2000 से ज्यादा का जो सहयोग दे करेगा उनको रसीद सौंपी जाएगी। अब आज से यह अभियान शुरू हुआ है तो 27 फरवरी तक आरएसएस और विश्व हिंदू परिषद के कार्यकर्ता तथा अन्य सहयोगी दल के कार्यकर्ता भी इसमें शामिल होकर लगभग 5 लाख गांव तक पहुंचेंगे। अब बात कर लेते हैं सर्वोच्च न्यायालय द्वारा बनाए गए कमेटी के बारे में। सर्वोच्च न्यायालय ने जब कृषि कानूनों को लेकर कमेटी बनाने का फैसला लिया तो इसमें जो सदस्य शामिल थे उनको लेकर किसान नेता खुश नहीं थे। किसान संगठनों का कहना था कि कमेटी में जो लोग बैठे हैं वो सब के सब सरकार के आदमी हैं। इसी कमेटी में शामिल किए गए एक सदस्य का नाम है भूपिंदर सिंह मान। भूपिंदर सिंह मान 4 सदस्यों वाली कमेटी के सदस्य बनाए गए थे, लेकिन उन्होंने इस कमेटी से बाहर निकलने का फैसला कर लिया। अब सबसे पहले शुरुआत भूपिंदर सिंह मान से करेंगे कि आखिर क्यों और किस आधार पर इन सदस्यों को सरकार का आदमी कहा जा रहा है। भूपिंदर सिंह मान पूर्व में राज्यसभा सांसद भी रह चुके हैं, तो वहीं भारतीय किसान यूनियन मान के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी हैं। इनके इतिहास के बारे में ज्यादा बात ना कर अगर वर्तमान के बारे में बात करें तो इन्हें पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह का समर्थक माना जाता है। कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर को कुछ समय पहले उन्होंने चिट्ठी लिखी थी जिसमें कृषि कानूनों का समर्थन किया गया था। हालांकि यह सलाह भी दी गई थी कि इसमें कुछ संशोधनों की जरूरत है। मान साहब जिस किसान संगठन के अध्यक्ष हैं वो कृषि बिलों के विरोध में शामिल नहीं है। तो यह सारी चीजें एक शक पैदा करती हैं कि कहीं ना कहीं मान साहब सरकार के आदमी हो सकते हैं। दूसरा नाम है अशोक गुलाटी का। अशोक गुलाटी साहब पर अगर आप गौर करेंगे तो वे एक कृषि विशेषज्ञ हैं और भारत सरकार को एमएसपी के मुद्दे पर सलाह देने वाली कमेटी के सदस्य भी रह चुके हैं। 2015 में भारत सरकार ने उन्हें पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया था। सीएसीपी के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। एनडीए सरकार में फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया को लेकर जिस उच्च स्तरीय समिति का गठन किया गया था उसमें भी ये सदस्य रह चुके हैं। वे प्रधानमंत्री द्वारा गठित नीति आयोग के कई दूसरे समितियों के सदस्य भी हैं। इस लिहाज से आप उन्हें भी सरकार का करीबी बोल सकते हैं और इसमें किसी को भी कोई गुरेज नहीं होनी चाहिए। तीसरा नाम है डॉक्टर प्रमोद जोशी का, जो National Academy of Agriculture Research Management के डायरेक्टर रह चुके हैं। प्रमोद जोशी साहब बांग्लादेश में सार्क कृषि केंद्र के गवर्निंग बॉडी के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। चौथा और सबसे आखिरी नाम है अनिल धनवत साहब का।
शेतकारी संगठन के अध्यक्ष हैं। महाराष्ट्र में इस संगठन के लाखों सक्रिय सदस्य हैं। कहने का मतलब है कि इनका संगठन मुख्यतः महाराष्ट्र में सक्रिय है। फिलहाल कमेटी के सदस्य हैं तो किसान इनके ऊपर भी सरकार के साथ मिले होने का आरोप लगा रहे हैं। आज के जनता जंक्शन शो में बस इतना ही। मिलेंगे फिर अगले भाग में। वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर कीजिए, Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिए, Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े हैं पीयूष चौरसिया और मैं mohit kumar singh। धन्यवाद।